हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।
जय माँ इंद्राक्षी। इंद्राक्षी धाम में दर्शकों आप सभी का हम हार्दिक स्वागत करते हैं। आज के दिन जिन जातकों का जन्म दिवस है, मैरिज एनिवर्सरी है, उन सभी को हमारी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं। आज हम बात करेंगे मंगल के कुछ ऐसे प्रयोग जो आपके बहुत काम आएंगे। आपकी जन्म पत्रिका में या हथेली में अगर मंगल शुभ ना हो तो कहीं ना कहीं जीवन में नाना भांति की समस्याएं उत्पन्न होती हैं। कर्ज चढ़ जाता है, संतान कई बार कहना नहीं मानती है, आप अपने जीवन में अच्छी खासी प्रॉपर्टी होते हुए भी उसका सुख नहीं भोग पाते, ब्लड से संबंधित नाना भांति के रोग होने की शंका बनी रहती है और अपने जो कुटुंबी जन होते हैं उनसे भी कहीं ना कहीं बिछोह की स्थिति उत्पन्न हो जाती है। मंगल अगर कमज़ोर हो तो जीवन में अमंगल की स्थितियां आ जाती हैं। ऐसा कभी ना समझें कि मंगल ऐसा करते हैं, मंगल ऐसा नहीं करते हैं। ये एक सूचना है, एक संकेत है। यदि हमारे मंगल कमज़ोर हों तो कई बार इस प्रकार की चीज़ें हमारे जीवन में घट सकती हैं। आज का ये अंक आपके बहुत काम आएगा, अच्छे से सुनिएगा। दूसरी बात, आशा करता हूँ कल बहुत अच्छे से आपने रंगोत्सव मनाया होगा। भगवान श्री हरि की कृपा हर घर में बरसी होगी। भगवान श्री हरि की कृपा से, भगवती इंद्राक्षी की कृपा से आपका रंगोत्सव बहुत शुभ रहा होगा। अब आइए आज का हम पंचांग पढ़ लेते हैं। 30 मार्च सन 2021 दिन मंगलवार, चैत्र मास, कृष्ण पक्ष, संवत 2077, तिथि द्वितीया, नक्षत्र चित्रा, राहु काल 3 से 4:30, दिशा शूल उत्तर दिशा। नया वर्ष भी हमारा आने वाला है और सबसे बड़ी खुशी की बात, इस बार जो हम नए संवत 2078 में है ना प्रवेश कर जाएंगे प्रथम नवरात्र से नव वर्ष में, उसके बारे में भी बहुत कुछ मैं आपको बताऊंगा। इस वर्ष के राजा भी मंगल हैं और मंत्री भी मंगल हैं। देखो, भगवान चाहे मंगल ही मंगल हो, और मंगल की आज हम आपसे बात कर रहे हैं। तो कहने का भाव, हम अपने मंगल को अच्छा बनाएं, हम अपने मंगल को सुदृढ़ बनाएं। कैसे? आपकी mangal ki mahadasha चल रही है, अंतर्दशा मंगल की है, या आपके जन्म से मंगल अंगारक दोष में है, मंगल कमजोर है, जन्म पत्रिका में या राशि के हिसाब से मंगल को दो राशि प्राप्त हैं। मेष राशि के अधिपति मंगल हैं और वृश्चिक राशि स्कॉर्पियो राशि के भी अधिपति मंगल हैं। ऐसे ही इंसान की हथेली में भी दो स्थानों पर मंगल का वास होता है। ये मंगल ए हैं और यहाँ मंगल बी होते हैं। आपकी हथेली जब देखी जाती है तो उसमें खट से समझ में आ जाता है कि मंगल यदि अच्छे नहीं हैं तो नाना भांति की संपत्ति के योग बनते बनते बिगड़ जाएंगे। जो भू संपत्ति का काम करते हैं, प्रॉपर्टी का काम करते हैं, यदि गोचर दशा में मंगल अशुभ आ जाए तो निश्चित काम बिगड़ेगा। अब जैसे अभी की मैं बात कर रहा हूँ, तेरह अप्रैल तक मंगल देखा जाए कमज़ोर की अवस्था में। क्यों? क्योंकि मंगल किसके साथ चल रहे हैं? मंगल राहु के साथ बैठे हैं। राहु के साथ मंगल की युति अच्छी नहीं होती। ऐसी स्थिति में कोई नया भवन बनाने के उसमें है या कोई मुहूर्त ऐसा करना है तो तेरह अप्रैल निकाल कर ही किया जाए तो अच्छा। आगे नवरात्र भी आ जाएंगे, है ना, ये सब शुरू हो जाएंगे तेरह अप्रैल के आसपास से। तो कहने का भाव मेरा यही है कि जो कमज़ोर समय होता है ग्रहों का, उसे अवॉइड कर देना चाहिए। जिन कन्याओं का विवाह में अटकलें आ रही हैं तो भगवान ने चाहा ये राहु की युति जब मंगल से निकल जाएगी तो कहीं ना कहीं आपको शुभता का संदेश मिलेगा। मंगल की स्थिति आपकी कुंडली में यदि कमज़ोर है तो मैंने देखा है ऐसे व्यक्ति बुरी तरह से कर्जे में भी फंस जाते हैं। कर्ज भी ऐसे व्यक्तियों के ऊपर बहुत चढ़ जाता है। बाल बाल मैंने देखा है कई बार कर्जे में बिंद जाता है। मंगल अत्यधिक निर्बल होने पर ब्लड से संबंधित नाना भांति के रोग घेर लेते हैं। और एक बात और ध्यान रखें, जब भी आप मंगल से संबंधित कोई नग नगीना पहनते हैं तो मेरे साधकों विपरीत नगों के साथ ना पहना करें। अगर आप मंगल के लिए मूंगा रतन पहनते हैं और आपने मूंगा रतन गोमेद के साथ पहना है, ये बहुत लोग गोमेद भी पहन लेते हैं, गोमेद के साथ मूंगा भी पहन लेते हैं, गोमेद पहन लेते हैं मिडल फिंगर में और मूंगा पहन लेते हैं उसके बाजू वाली उंगली में, यहाँ पर पहन लेते हैं। तो ये दोनों रत्नों का एक साथ पहनना भयंकर आपको नुकसान करा सकता है, यानी कि आपको पाइल्स तक हो सकती है, आपको उदर रोग हो सकते हैं, आपको पैसे में नुकसान हो सकता है, आपने किसी को पैसा दिया वो लेकर के रफू चक्कर हो सकता है। तो बहुत सारी ऐसी स्थितियां हैं। जब भी आप मंगल के साथ किसी रत्न को पहने तो विचार करके पहने, अन्यथा आपको नुकसान उठाना पड़ सकता है। ऐसे ही नीलम होता है, नीलम के साथ यदि कोई रत्न पहने तो वहाँ पर भी हिसाब से पहने। जिन लोगों को बहुत ज़्यादा जैसे दिमागी समस्याएं रहती हैं और उन्होंने चंद्र के साथ यदि गोमेद पहन लिया तो आपको डिप्रेशन की बीमारी नहीं भी है तो आपको पकड़ लेगी धीरे, या आपको निराशा होने लगेगी, आपके मन में कमजोरी आने लगेगी, आपकी आंखों में आंसू जल्द आने लगेंगे। कहने का भाव मेरे साधकों, मेरे दर्शकों, बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत ज्योतिष का गणित अगर बहुत आसान है तो बहुत आसान है भी नहीं, दोनों बातें हैं। इसलिए जब भी आप किसी से कोई एस्ट्रोलॉजिकल राय लेते हैं ना, मशवरा करते हैं, तो आप मेरे हिसाब से किसी सुलझे हुए व्यक्ति से राय लें तो आपके लिए ज़्यादा आपको फल की प्राप्ति होगी। अब मंगल आपकी कुंडली में एक एक युति और बनाते हैं, क्या बनाते हैं? व्यक्ति को मांगलिक योग भी पैदा करते हैं मंगल। जैसे आपकी जन्म पत्रिका के प्रथम भाव में, ये हमने बताया, आइए ज्योतिष सीखो में सारी बातें बताई हैं। आपकी जन्म पत्रिका के प्रथम भाव में, चतुर्थ भाव में, सप्तम भाव में, अष्टम में और द्वादश में यदि मंगल हो तो वहाँ मांगलिक स्थिति भी बनती है। लेकिन मंगल किस राशि के हैं? कई बार हम डबल डबल मांगलिक होते हैं। अब ये ये डबल मांगलिक क्या होता है साहब? बहुत लोग चंद्र से भी मांगलिक योग देखते हैं, बहुत लोग शुक्र से भी मांगलिक देखते हैं। अब आपके शुक्र में, आपके लगन ही, लगन में ही शुक्र बैठ जाए और आपके मंगल की स्थिति यही हो जो मैंने अभी बताई है, प्रथम, चतुर्थ, सप्तम, अष्टम, द्वादश, तो आप शुक्र से भी मांगलिक हो गए, आप लगन से भी मांगलिक हो गए, लगन में चंद्रमा भी हैं तो आप चंद्रमा से भी मांगलिक बन गए, क्योंकि चंद्र कुंडली भी बनाई जाती है मांगलिक देखने के लिए। लेकिन मुख्यतः लगन को प्रधान माना जाता है मांगलिक योग के लिए। खैर, ये बात तो अलग हुई, लेकिन मंगल से जुड़ी हुई बात थी, इसलिए मैंने आपसे ये चर्चा भी मेरा करना नितांत आवश्यक था। अब देखो, आप एक एक भवन बार बार बना रहे हैं, बहुत लोगों का भवन बार बार बनता है और बिक जाता है। बहुत लोगों ने बहुत प्यार से आशियाना बनाया, कभी रह ही नहीं पाए। तो मैं वहाँ राय दूंगा, आप अपने घर में अब उपाय क्या करें, है ना। ये बातें तो आप समझ गए, मेरा कहने का जो आपसे इशारा है वो तो आप समझ गए कि मंगल अच्छा ना हो तो अनेकों समस्याएं ऐसी भी आती हैं। आप तांबे के ऊपर बहुत अच्छे से मंगल यंत्र उत्कीर्ण करा लें, उस मंगल यंत्र की किसी विद्वान से पूछ करके साधना करें, बहुत बढ़िया लाभ मिलेगा। नहीं तो हर मंगलवार शिव पिंडी पर शहद मिला करके या देसी शक्कर मिला करके मीठा जल चढ़ाएं और मंगल देवता के नाम वहीं शिवालय में बैठ करके जपें हर मंगलवार। चार छः महीने करो, अच्छा रिजल्ट मिलेगा। घर में तिल के तेल की जोत आप मंगल यंत्र के सामने जलाएं या घी की जोत जलाएं और वहाँ बैठकर भी मंगल के बीजात्मक मंत्र लाइक ओम क्राम क्रीम क्रोम से भौमाय नमः या मंगल के वैदिक मंत्र होते हैं, किसी भी मंत्र का जाप करेंगे, मंगल के 108 नाम जपेंगे, उससे भी मैंने देखा है बहुत अच्छी स्थिति उत्पन्न होती है। जिन कन्याओं का विवाह नहीं होता, मंगल चंडी का पाठ उनसे कराया जाता है। आप प्रतिदिन मंगल चंडिका का पाठ करें, लाल चुनरी सर पर लेकर के लाल बिंदी लगा करके गिरजा स्तुति पढ़ें, बहुत अच्छे से लाभ मिलेगा। जहाँ संतान की समस्याएं हैं तो वहाँ भी मंगल के वैदिक मंत्र की राय दी जाती है कि आप मंगल के वैदिक मंत्र को पढ़ें या षष्ठी देवी के प्रयोग कराए जाते हैं। मेरे साधकों, इतना विपुल भंडार है, कि इतने सारे उपाय हैं, कहते हैं ना समस्याएं हैं तो समाधान तो है, बस उस समाधान को करने की आवश्यकता है। ऊपर से मंगल देव की साधना, हनुमान जी की साधना भी आपके मंगल को बलवान बनाती है। आपका गुरु मंत्र, इष्ट मंत्र की साधना भी आपके मंगल को बलवान बनाती है। तो आज मैंने जो बातें बताई हैं इनका आप ध्यान रखें और ऐसी स्थिति में अपनी जन्म पत्रिका, वैदिक जन्म पत्रिका बनवाएं और उसके हिसाब से भी जो कमी बेसी आती है उसके क्या उपाय करने हैं, कौन से मंत्र पढ़ने हैं, कौन सा दान करना है, वो भी आप किया करें तो आपको बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। आपकी ना सही, आपके बच्चों की तो होनी चाहिए, कम से कम हम उनके जीवन में इस प्रकार की कोई दिक्कत ना आने दें, वक्त रहते हम सारे उपाय उनके लिए करने लग जाएं। आइए मेरे साधकों, समय हो चला आज की ध्यान माला का। मंगल देवता की बात की है तो आइए आज की ध्यान साधना में जुड़ते हैं हम भगवान श्री हनुमान जी से।
ॐ अतुलितबलधामं हेमशैलावदेयं धनुजवनकृशानु ज्ञानिनामग्रगण्यं सकलगुणनिधानं वानराणामधीशं रघुपतिप्रियभक्तं वातजातं नमामि। मनोजवं मारुततुल्यवेगं जितेन्द्रियं बुद्धिमतां वरिष्ठं वातात्मजं वानरयूथमुख्यं श्रीरामदूतं शरणं प्रपद्ये। श्रीरामदूतं शरणं प्रपद्ये। रामाय रामभद्राय रामचंद्राय वेदसे श्रीरघुनाथनाथाय सीताया पतये नमः। श्री हनुमंताय नमः।
कवच बना लें, ध्यान करें, बाबा हनुमान जी का आशीर्वाद हम सबके ऊपर बरस रहा है। ओम बोलते हुए नेत्र खोलें, सामान्य हो जाएं। दीन दयाल विरुद्ध संभारी, हरहु नाथ मम संकट भारी। अगर मंगल बहुत कमज़ोर लगता है ना, किसी भी हनुमान जी के मंदिर में बैठ जाएं शनिवार के दिन या मंगलवार के दिन, मंगलवार अच्छा रहेगा। वहाँ जाएं, हनुमान जी को नुगदी के लड्डू, बूंदी के लड्डू चढ़ाएं, दो गुलाब के फूल चढ़ाएं और हनुमान जी के श्री चरणों में जोत आदि अर्पण करके सुंदर कांड का पाठ करके आएं। और दीन दयाल विरद संभारी, हरहु नाथ मम संकट भारी, इसको बीच बीच में टेक के रूप में पढ़ते रहें।
बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। देखो, करने के लिए बहुत सारे उपाय हैं और ना करने के लिए तो फिर आलस्य आलस्य है। तो इसलिए मैं अपनी हर वीडियो में अपने साधकों के लिए यही चाहता हूँ कि आप अच्छे से अच्छे उपाय करके अपने जीवन को उन्नतशाली बनाने का सदैव प्रयास करें। आप में से ऐसे बहुत साधक हैं जो हमसे ज्योतिषीय परामर्श लेना चाहते हैं, चाहे आप देश विदेश में कहीं भी रहते हैं, उसके लिए आप हमारे संस्थान में अपनी कॉल अपॉइंटमेंट फिक्स करा सकते हैं और उसके बाद आप हमसे ज्योतिषीय राय यानी कि जो भी आप परामर्श हमसे लेना चाहते हैं वो आप ले सकते हैं। और दूसरी बात, जैसे अगर मंगल यंत्र आपके पास भोजपत्र के ऊपर भी हो सकता है, भोजपत्र के ऊपर भी मंगल यंत्र, मंगल वीसा यंत्र, इनकी साधनाएं करने से भी धन धान्य की वृद्धि होती है और मंगल के जो दोष होते हैं वो दूर होते हैं। इसी के साथ साथ तांबा पहनना चाहिए। सीधे हाथ में जैसे तांबे का कड़ा पहन सकते हैं या रिंग फिंगर में मंगलवार के दिन तांबे का छल्ला पहनने से भी हमें अच्छे लाभ की प्राप्ति होती है। इन्हीं शब्दों के साथ हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय माँ इंद्राक्षी।
जहाँ तक मेरा व्यक्तिगत अनुभव रहा है, मैं फर्श पर पड़ा था, आज गुरु जी की कृपा से अर्श पर हूँ। गुरु जी ने एक मंत्र मैं जब मैं जब पहली बार मिला था तो मैं ऐसी परिस्थिति में गिरा हुआ था कि मेरे मेरे को ये लगता था कि मैं जिधर भी जाऊँ मेरे तरफ एक तरफ कुआँ एक तरफ खाई वाली स्थिति मेरे साथ थी। और गुरु जी ने एक वहाँ उस वक्त तो मेरे को दो मंत्र दिया कि इसका आप पाठ शुरू करो और दो दान करने दो दान की सामग्री बताई थी और उसको मैंने शुरू किया और उसके बाद से उस वक्त से लेकर आज तक मैं फिर जिस स्थिति में था वो पीछे मुड़कर मैंने नहीं देखा।
किसी भी समस्या के समाधान के लिए मिले प्रसिद्ध हस्तरेखा एवं vastu विशेषज्ञ प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्मा जी से। नोट: शिविर में भाग लेने हेतु एवं व्यक्तिगत रूप से मिलने के लिए कॉल करने का समय सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक। हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना न भूलें।